नबे के दशक में खुबसूरत एक्टरस हुआ करती थी शिल्पा शिरोडकर जी हाँ शिल्पा शिरोडकर जिनको फिल्म किसन कनहिया में जो मन्दाकनी की तरह ज़ड़ने में नहाती हुए उन्होंने सीन्स दिये थे और उसी फिल्म से वो बहुत चर्चा में आ गई थी वैसे तो शिल्पा शिरोडकर की पहली फिल्म थी भ्रष्टा चार लेकिन उसके बाद जो उन्होंने किसन कनहिया फिल्म में काम किया इस फिल्म में यूँ तो मादुए दिक्षित भी थी लेकिन ज़ड़ने के नीचे नहाकर शिल्पा शिरोडकर ने लाइम लाइट चुरा इसके अलावा उनको हम film के भी याद किया जाता है आखे film में भी उन्होंने काम किया 90 के दर्शक में बहुत सारी हिट फिल्मों का हिस्सा रही लेकिन कोई भी ऐसे film नहीं है जो शिलपा की बदावलत हिट हुई लेकिन इसके बाप जो शिलपा शिरोड करने जो है 18 साल की है और बीच पिछले कुछ सालों में जो है शिल्पा को टीवी सीरिल्स में देखा गया था उन्होंने कई सारे टीवी शोस किये लेकिन बॉलिवोड फिल्मों में बहुत जादा दिखाई नहीं दी और अभी भी उनको इंतजार है कि वो किसी अच्छे वेब सीरीज में दिखें या फिर किसी फिल्म में दिखें फिलाल शिल्पा जो है दुबई में रहती है दुबई में अपना उनका घर है इसके अलावा उनके पती का अच्छा कारोबार है वहाँ पे तो वो हैपली मैरेड है और वहाँ पे सेटल है लेकिन एक हिरोईन के मन में कहीं न कहीं कसक रहती है कि वो अपनी एक्टिंग करियर को जारी रखे और इसी बहाने जो है कभी-कभी वो मुंबई आती रहती है उनको कुछ शोज होगरा मिलते है तो उसमें वो काम करती रहती है शिल्पा शिरोडकर जो है वो नम्रता शिरोडकर की बड़ी बहन है इन दोनों बहनों ने बॉलिवुल्ड में काम किया और अकसर जो है सोशल मीडिया पे दोनों बहने एक साथ तस्वीर शेयर करती है कभी-कभार फैमली हॉलिडेज पे साथ मिलती है या फिर शिल्पा शिरोडकर अपनी बहन के घर चली आती है फिर नम्रता उनसे मिलने चली आती तो ये दोनों बहने बहने बहुत अच्छा करियर दोनों का नहीं रहा लेकिन इन दोनों ने अपनी ठीक ठाक पहचान बना ली शिल्पा जहां बॉलिवुड की जानीमानी आक्टरिस रही वही नम्रता जो है फिल्मों में काम कर रही थी उसी दोरान उनको महेज बाबू से प्यार हुआ और उन्होंने उनसे शादी कर ली तो शिल्पा और नम्रता दोनों ही बहने बॉलिवुड में एक्टिव रही ठीक ठाक पहचान बनी आपको बता दे कि इन दोनों की नानी भी मराथी फिल्मों की एक्टरस हुआ करती थी और कहीं न कहीं परिवार में जो है एक्टिंग की परंपरा पहले से रही और शिल्पा और नम्रता ने भी इस परंपरा को जारी रखा आपको ये बताए कि शिल्पा शुरोड कर जब टेंथ में फेल हो गई थी तब उनको लगा कि उनका पढ़ाई लिखाई में कोई करियर नहीं है और ऐसे में उन्होंने अक्टिंग को अपना करियर बनाया पहले उन्होंने मॉडलिंग शुरू की और फिर जब उन्होंने बॉलिवुड की फिल्मों के लिए जो है स्क्रीन टेस्स देने शुरू की और फाइनली वो फिल्म रस्ताचार के लिए सलेक्ट हुई और इस फिल्म से उनको बहुत जादा पहचान तो नहीं मिली लेकिन बॉलिवुड के लिए उनके रास्ते खुल गये शिल्पा ने अपने दौर के सभी बड़े अक्टर्स के साथ काम किया उनसे मीठुन चकवर्ती हो अमिताब बच्चन हो गोविंदा हो अक्षे कुमार हो कई सारे अक्टर्स के साथ उन्होंने काम किया हिट फिल्में दी बड़ी बड़ी मल्टी स्टारर फिल्मों का हिस्सा रही लेकिन कहीं न कहीं कभी उन्होंने कोई ऐसी फिल्म नहीं दी जिसके जरीये उनकी बहुत ज़ादा पहचान बने लेकिन इसके बाबदूर 90 के दशक की उस खुबसूरत एक्टरस को लोग जो है आज भी याद करते हैं भले ही अब वो बॉलिवुड से दूर दुबाई में रहती हैं लेकिन सोशल मीडिया पर काफी एक्टेव रहती हैं सोशल मीडिया पर के काफी फॉलोवर्स है और आए दिन वो अपने घर परिवार की तस्वीरे जो हैं फैंस के लिए शेयर करती रहती हैं